देखिए, ऐसा बनकर स्टार्ट होगा। Hello friends, welcome back to my channel. तो मैं हूँ प्रीति गुप्ता और मेरे चैनल Priti creation में आज आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक देखकर आपको समझ आ ही गया होगा कि वीडियो किस टॉपिक पर है। उससे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं, मेरे चैनल पर मेरे ब्यूटी पार्लर के ऑन फेस वीडियो अपलोड होते रहते हैं। मैं ऑन फेस भी इस चैनल चैनल पर आती रहती हूँ और साथ ही साथ घरेलू बीमारियों के नुस्खे भी मैं अपलोड करती रहती हूँ। तो आज हम बना रहे हैं इस वीडियो में cucumber का जेल, वो भी प्योर। आप देखेंगे कि ये आपके स्किन के पोर्स को पूरी तरह से भर देगा अगर आपके पोर्स बहुत ज़्यादा खुले खुले और ओपन है तो। तो जैसे कि आप देख रहे हैं खीरा, दोस्तों खीरा आजकल हर मौसम में मिल लग, मिलने लग गया है, लेकिन गर्मी और बरसात के सीज़न में बहुत ही ज़्यादा मिलता है। खीरे के ऐसे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं जिससे वेट लॉस होता है, इसमें कैलोरी कम होती है। लेकिन खीरे का एक मेन फ़ायदा ये है कि यह हमारी स्किन के पोर्स जो बहुत बड़े-बड़े होते हैं उन्हें छोटे करने का काम करता है, स्किन के पोर्स को भरने का काम करता है और स्किन को टाइट करता है। और जब हमारी स्किन टाइट हो जाती है तो हमारी स्किन ग्लासी और शाइनी नज़र आती है। तो इस तरीके से आपको एक खीरा लेना है, उसे कद्दूकस कर लेना है या फिर आप चाहे तो मिक्सर में ग्राइंड कर ले और आपको उसका जूस निकालना है। खीरा आपकी स्किन में कसावट लाएगा, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा, आपकी स्किन को चमकदार बनाएगा। और अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है तो खीरे का ये जेल है वो आपकी ड्राइनेस को कम करेगा। देखिए इस प्रकार से कद्दूकस करने के बाद हमें खीरे के जेल सॉरी खीरे के पानी को छान लेना है। खीरा और लौकी दो दो ऐसी चीज़ें हैं जिनमें 80 से 90 प्रतिशत पानी होता है और कैलोरी सिर्फ 10 से 15 प्रतिशत होती है। तो अगर अगर आप वेट भी लूज़ करना चाहते हैं तो इसे बहुत ज़्यादा खाया कीजिए, क्योंकि इसे वेट लूज़ करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो देखिए इस प्रकार से आज हम स्किन का cucumber का जेल बना रहे हैं। तो cucumber के जेल के लिए हमने पहले cucumber का जूस निकाल लिया है। देन अब हम इसे आपको मैं बता दूं, ये जो cucumber का हमने पानी निकाला है दोस्तों, आप इसको एज अ toner भी यूज़ कर सकते हैं। अभी समर सीजन है तो toner के रूप में भी ये बहुत ही ज़्यादा वर्क करेगा। अभी देखिए मैंने यहाँ पर दूसरा इंग्रेडिएंट लिया है जो कि है विटामिन ई का कैप्सूल। इवियन 400 विटामिन ई का मैंने इसमें एक या दो कैप्सूल आप डाल लीजिए, क्योंकि विटामिन ई हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस बनाता है, स्किन ग्लोइंग होती है, हमारी त्वचा चमकदार होती है, दाग धब्बे को मिटाता है, पिंपल्स की प्रॉब्लम्स को दूर करता है। विटामिन ई का कैप्सूल आप जब निकालेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा कड़क होता है, तो आप या तो किसी कैंची की मदद से काट कर इसे डाल लीजिए या फिर किसी पिन की मदद से इसे पिंच करके विटामिन ई का ऑयल निकाल लीजिए और इसमें अच्छी तरह से मिला लीजिए। अब इसके बाद हम जेल मिला रहे हैं तो जेल, जेल बना रहे हैं तो ऑब्वियसली आपको समझ आ रहा होगा कि जेल बनाने के लिए हम थर्ड इंग्रेडिएंट कौन सा यूज़ करेंगे।
हम करेंगे थर्ड इंग्रेडिएंट दोस्तों, एलोवेरा जेल। देखिए इस डिब्बी में थोड़ा सा एलोवेरा जेल मेरे पास बचा हुआ है, तो मैं इसे बॉल में ना डालते हुए ये जो कुकुम्बर का रस है इस बॉल में डाल रही हूँ। और इस बॉल, ये इस जो डिब्बी है ना, इसे मुझे बहुत ज़्यादा हिलाना है कि कुकुम्बर का जो पानी है, रस है और एलोवेरा जेल और विटामिन ई पूरी तरह से मिक्स हो जाए, अच्छे से मिक्स मिक्स हो जाए। आप बिल्कुल इसे शेक करते रहिए, आप देखेंगे कि बिल्कुल जेल फॉर्म में मिलकर निकलेगा ये। और मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको कोशिश करना है कि आप प्योर एलोवेरा जेल के लीव में से एलोवेरा निकालें, लेकिन अगर आपको इसे थोड़े ज़्यादा दिन चलाना है तो आप रेडीमेड एलोवेरा जेल में पतंजलि एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैंने इसे बहुत अच्छे से फेंट लिया है। अभी आपके सामने मैं इसे एक डिब्बी में स्टोर कर रही हूँ। देखिए ये किस फॉर्म में निकला है, बिल्कुल जेल बन गया है ये, और बिल्कुल घर का बना हुआ जेल जिसमें ना ही कोई केमिकल यूज़ है, ना ही कोई मिलावट है। इससे आप आपकी आंखों के नीचे के dark circle सर्कल को दूर कर सकते हैं, दाग धब्बे रिमूव कर सकते हैं। और जब आप अपनी स्किन पर इसे लगाओगे ना तो आपको इतना इतना स्मूथ फील होगा कि आप इसे लगाना पसंद करोगे रात को सोते समय में भी और दिन में भी। कहने का मतलब है डे नाइट क्रीम हो गया। देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट कुकुम्बर का जेल हो गया है। जेल तो हम कोई सा भी लेते हैं जब जेल बनाते हैं तो एक नॉर्मली जेल भी लेते हैं। एलोवेरा में भी सिर्फ एलोवेरा के एक्सट्रैक्ट डालते हैं, बाकी तो सारा जेल होता है रेडीमेड में। तो यहाँ पर हमने कुकुम्बर डाला है और ये इस तरीके से आपको लगाना है अपने फेस पर। आप जब चाहे तब लगा लें। आपके चेहरे के दाग धब्बे, सनटेन गर्मी के सीज़न के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा ही है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।